नमस्कार, capital tv का खास शो देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। दिल्ली के भ्रष्टाचारी मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को पिछले 24 घंटे में चार बड़े-बड़े झटके लगे हैं। सबसे बड़ा झटका Supreme Court ने दिया है। दरअसल कल के हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ केजरीवाल भागे भागे सुबह सुबह Supreme Court पहुंचे थे, तत्काल सुनवाई की मांग की थी, पर Supreme Court ने उल्टे पैर केजरीवाल को भगा दिया। Supreme Court ने साफ कहा कि ना तो सोमवार से पहले कोई सुनवाई होगी और ना ही special bench का कोई गठन होगा। तो वहीं राउज एवेन्यू कोर्ट ने भी केजरीवाल को स्पेशल ट्रीटमेंट देने से इनकार कर दिया। दिल्ली राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल की उस याचिका को खारिज कर दिया जिसमें उन्होंने वकीलों से हफ्ते में पांच बार मुलाकात करने की मांग की थी। इन झटकों से केजरीवाल उभर ही नहीं पाए थे। तो खबर ये सामने आई कि दिल्ली सरकार में मंत्री राजकुमार आनंद ने अपने पद और पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। साथ ही केजरीवाल के इस्तीफे की भी मांग तेज होती जा रही है। आज बीजेपी की तरफ से भी जमकर Aam Aadmi Party के दफ्तर के बाहर विरोध प्रदर्शन किया गया और केजरीवाल के इस्तीफे की बात की गई। तो कैसे अब भ्रष्टाचारी मुख्यमंत्री की कुर्सी खतरे में आ गई है, बताएंगे आपको। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि कल के हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ केजरीवाल Supreme Court तो पहुंचे, पर Supreme Court ने क्यों केजरीवाल को भगा दिया? आखिर क्यों Supreme Court ने केजरीवाल पर रहम नहीं की है?
देखिए, आज Supreme Court में क्या हुआ, आप कल पूरी तरीके से दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर मुंह की खाते हैं और भागे भागे आज सवेरे सवेरे Supreme Court पहुंचते हैं। Supreme Court ने कह दिया I am not interested. मामला अगर संगीन होता, Supreme Court के अप्रोच को समझिए, आप सीधे सीधे चीफ जस्टिस के पास जाते हैं, चीफ जस्टिस कहते हैं ईमेल भेजो। अगर मामले में चीफ जस्टिस को जरा सा भी ये लगता कि Arvind Kejriwal के साथ कुछ अन्याय हुआ है, वो कहते हैं आज ही सुनेंगे। कहने का मतलब क्या है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम Supreme Court में अभी से ही शुरू हो गया। होता है, आप देखिए, स्कूटर खराब हो जाता है, स्टार्ट नहीं होता, आप हिलाते हैं, डुलाते हैं, तरह तरह की तरकीब लगाते हैं, और फिर भी जब आप किक मारते हैं या फिर बटन दबाते हैं, वो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होती। तो आज जो है Supreme Court के अंदर केजरीवाल को स्टार्टिंग प्रॉब्लम वो पहले ही दिन इमीडिएटली वो आपको झेलना पड़ गया। क्यों ऐसा हो रहा है, ये बात समझने की जरूरत है। जजेस वो कोई चांद पे नहीं रहते।
वो देख रहे हैं, खबरों को भी देख रहे हैं, Aam Aadmi Party के प्रेस कॉन्फ्रेंस को भी देखते हैं, वो न्यूज चैनल भी देखते हैं, सोशल मीडिया भी देखते हैं। बहानेबाजी की कोई सीमा होती है। आप पूरी दुनिया को बेवकूफ समझ लिया है आपने। सीधे सीधे Aam Aadmi Party के लोग दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को इस कदर प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे थे कि जैसे बहुत बड़ा अन्याय हो गया, जैसे मोदी ने ही फैसला सुना दिया। ये इस तरह का इंसिनुएशन, आपको कोर्ट के ऊपर कोई भरोसा नहीं है। और आप देखिए, संजय सिंह के केस को छोड़ दीजिए, और संजय सिंह के केस को इसलिए मैं छोड़ने कह रहा हूं क्योंकि उसको बेल मिली है इस आधार पे कि ईडी ने कहा कि हमें अब इसकी जरूरत नहीं है। अगर ईडी विरोध करती, ये कहती कि नहीं हम इसको कंटेस्ट करेंगे, तब रिजल्ट कुछ और हो सकता था। लेकिन ये तो बात गुजर गई।
जी।
वो इसलिए गुजरी क्योंकि संजय सिंह दिल्ली सरकार का कोई हिस्सा नहीं, कोई मंत्री नहीं दिल्ली सरकार में, और इस पॉलिसी को बनाने और उस कॉन्स्पिरेसी में he was just acting as a courier. जिसके घर पे पैसे का लेन देन हुआ और पैसे का लेन देन लेने करने वाला उसका कोई स्टाफ है। अब मसला केजरीवाल पे आते हैं। केजरीवाल की जो का जो केस है वो सिमिलर है मनीष सिसोदिया के केस से। मनीष सिसोदिया के ऊपर आरोप क्या है कि आपने कार्टेलाइजेशन करने के लिए आपने एक नई किस्म की पॉलिसी आप लेकर के आए, जिसका ध्येय ही था कि माल कमाना है।
जी।
मनीष सिसोदिया ने, उनके वकील ने जब अपना वो बेल ले रहे थे, उन्होंने Supreme Court में क्या कहा? Supreme Court में कहा कि ये तो सरकार का फैसला था, मेरा अकेला फैसला नहीं था। सरकार मतलब, सरकार मतलब क्या? सरकार का मतलब मुख्यमंत्री, सरकार का मतलब कैबिनेट का मुखिया, और वो कौन है? Arvind Kejriwal. तो मनीष सिसोदिया तो पहले ही फंसा चुके हैं उनको, उनको राहत तो क्या, आप ये देखिए कि जो केसेस के मेरिट के ऊपर तो बात में बातचीत होगी, अभी जो कुछ आपने किया है उसका ही तो हिसाब किताब होना है। दिल्ली हाईकोर्ट के जजमेंट में Arvind Kejriwal ने जितने भी दलीलें दी वो सारी की सारी वो खराब दलीलें, पॉलिटिकल दलीलें, तथ्य सबूत के आधार पे कुछ नहीं। तो अब ऐसे में क्या होगा? ऐसे में तो होगा यही कि Supreme Court से अगर आपको कोई फायदा नहीं हुआ तब आपको देना पड़ेगा इस्तीफा, क्योंकि it is high time now. अब तक तो आप कह रहे थे बहाना कि भाई इस्तीफा क्यों नहीं देंगे, आदर तो आपने ये सोच लिया है कि आप इतने बेशर्म हो कि हम जेल में भी गुनाहगार बन जाएंगे तब भी हम जो है वो हम इस्तीफा नहीं करेंगे, जिसको हटाना हटाए हमें, वो हम बाकी काम हम नहीं करेंगे।
जी।
आपने राजनीति में मर्यादा का एक लेवल अपने लिए ही किया था, कोई और नहीं कह रहा है। आपके पुराने टेप सोशल मीडिया में हर जगह हर शख्स के फोन पे है और आप उसकी ही अवहेलना कर रहे हैं। मतलब उस समय झूठ बोला, अभी सत्ता के लिए, पावर के लिए आप जो है बिल्कुल उल्टी गंगा बहा रहे हैं। तो अब Supreme Court ने कहा ईमेल कीजिए, कब सुनवाई होगी नहीं होगी। और ये जो रिलक्टेंस है Supreme Court का, वो इस बात को की ओर इशारा कर रहा है कि Supreme Court is not taking his case very seriously. तो Supreme Court से भी अगर फैसला नहीं हुआ, दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को Supreme Court कहती है भाई ठीक है फैसला, तब तो इस्तीफा देना पड़ेगा आपको, तब तो इस्तीफा देना पड़ेगा। आप कब तक इस जिद पे अड़े रहेंगे कि भाई हम जेल से चलाएंगे सरकार? आपने एक नया मापदंड शुरू कर दिया। कल कोई बलात्कारी, कोई क्रिमिनल, कोई मर्डरर मंत्री होगा, उसके ऊपर केसेस होंगे, वो कहेगा कि नहीं जब तक कोर्ट से फैसला ना आ जाए तब तक। ये तो पूरी तरीके से दिल्ली हाई कोर्ट ने साफ साफ आपको बता दिया कि आप इसके सबसे बड़े किंगपिन हैं, आपके ने ही ये सारा जो है चक्रव्यूह रचा। तो अब हाईकोर्ट के बाद आप Supreme Court गए हैं, अब वहां से भी अगर कुछ नहीं होता है, जो दिख रहा है, जो हाल, तो इसका मतलब तो साफ है फिर आपको इस्तीफा देना पड़ेगा।
वैसे झटका तो दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने भी दे दिया है। वकीलों से 5 बार की मुलाकात की मांग को ठुकरा दी है, पर स्पेशल ट्रीटमेंट ना मिलने पर आखिर ये आपके नेता क्यों चिल्ला रहे हैं?
अब ये देखिए कितना बड़ा तमाशा इन्होंने किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि देखिए बूढ़े माँ बाप को मिलने नहीं दिया जा रहा है, वकीलों को मिलने नहीं दिया जा रहा है, ये अत्याचार हो रहा है, जुल्म हो रहा है। मतलब आप लोग सुधरेंगे नहीं। ये केजरीवाल और उसके चट्टे बट्टे झूठ बोलने से बाज नहीं आएंगे।
जी।
अजीब कहानी है इन लोगों की। इस तरीके से सफेद झूठ कोई बोलने वाला तो पूरी दुनिया में आप ढूंढेंगे आपको मिलेगा। क्या है हकीकत? जब आपको ईडी कस्टडी में भेजा गया, आपसे कहा गया भाई आपको दो लीगल टीम से दो शख्स और दो आपके अपने, जिस किसी का भी नाम हो आप नाम दे दें, उनसे आपकी मुलाकात जो हिसाब है कानून के हिसाब से आपकी हो सकती है। आपने दो वकील का नाम दिया, ठीक है, और उसके बाद आपने अपनी पत्नी और अपने पीए, वो भी बड़ा गुरु घंटाल है, उसके ऊपर भी, उसको भी ईडी ने बुलाया था, विभव को आपने नाम दिया कि भाई ये दो लोगों से मिल सकते हैं। अब जेल के अंदर जब आप गए तो जेल का भी अपना नियमावली है, दस लोगों का नाम मांगा जाता है, आपने अभी तक छह लोगों का नाम दिया।
छह लोगों का नाम क्यों दिया? उसमें कुछ वकील हैं और कुछ तीन चार लोगों को आपने नाम दिया है। उसमें बूढ़े माँ बाप याद नहीं आ रहे थे?
हम्म।
उस समय बूढ़े माँ बाप याद नहीं आ रहे थे ये तमाशा, ये नौटंकी करने के लिए? और उसके बाद आप कोर्ट जाते हैं कि नहीं मैं चीफ मिनिस्टर हूं, मैं भगवान का अवतार हूं, मैं जो हूं बहुत दुनिया में सबसे स्पेशल है, मेरा जन्मदिन जो है कृष्ण भगवान के जन्माष्टमी के दिन में मेरी पैदाइश है, इसलिए सारे कानून को जो है ताक पर रख दो, मेरे लिए अलग कानून बना दो। This is what you are saying. आपने कहा भाई सारे कैदियों को सप्ताह में दो बार आधे आधे घंटे के लिए अपनी लीगल टीम से मिलने का प्रावधान है।
जी।
आप चले गए कोर्ट उठा कर, मुंह उठा करके आपने कह दिया कि भाई हमारे पास बहुत सारा केस है, भाई इतने कुकर्म क्यों किया तुमने, इतने केस में फंसे क्यों तुम, कि पैंतीस पैंतीस केसेस हैं, उसके लिए हमें सप्ताह में पांच दिन चाहिए वकीलों से मिलने जुलने के लिए।
जी।
तो राजभवन कोर्ट ने कहा कि ये सब बेकार की बातें को तुम स्पेशल नहीं हो, आसमान से नहीं आए हो, बाकी जैसे कैदी हैं उनके लिए जो कानून है वही कानून आपके ऊपर भी लागू होगा। So stop treating yourself as some special person. तो ये एक और झटका लग गया। क्यों ये चाह रहा था? अब इसको भी समझ लीजिए कि बड़े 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 शातिर और चतुर किस्म के लोग हैं ये, ताकि भाई इसमें ज्यादातर लोग तो पार्टी के अंदर भी वकील हैं वो जाते वकील बन करके वो जाते वहां पे और डेली का इंस्ट्रक्शंस लेते, तो वो भी गया।
जी,
हाई कोर्ट से भद्द पीटी, Supreme Court ने आपकी सुनवाई नहीं हुई, आपको फटकार लगा करके बाहर कर दिया, कहा कि भाई अभी ईमेल भेजो बाद में देखेंगे। फिर आपको यहां भी झटका लगा, तब आपने एक नई चाल चल दी।
जी, आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है कि अब क्या आखिरी कानूनी प्रक्रिया केजरीवाल के पास बचा है? क्या जेल से सरकार चलाना इतना आसान है जो बात Aam Aadmi Party के नेता कह रहे हैं?
आप सही सवाल कर रही हैं कि भाई लीगल प्रस्ताव जो इसका जो लीगल रेमिफिकेशन होगा कि इस्तीफा देने का, भाई सरकार नहीं चलेगी, अब सरकार जेल से नहीं चलेगी, ये तय हो गया। अब और आप ये समझिए कि केजरीवाल को भी मालूम है जेल से नहीं चलेगी सरकार, Abhishek Manu Singhvi को भी मालूम है जेल से नहीं चलेगी सरकार, फिर भी ये लोग जिद पे अड़े में जेल से चलाएंगे सरकार। क्यों? क्योंकि अगर इसने इस्तीफा दिया, संजय सिंह या कोई और व्यक्ति मुख्यमंत्री बन गया, इसके हाथ से सरकार भी जाएगी, पार्टी भी जाएगी, सब कुछ छिन्न भिन्न हो जाएगा।
जी,
फिर बाद में उसको फिर वही नंदनगरी में एनजीओ चलाना पड़ेगा।
इस स्थिति पे आ गया है ये। तो इसने नई चाल चल दी। क्या किया इसने? बड़े ही कायदे से कहा कि भाई मीटिंग बुलाओ। कहां मीटिंग?
जी।
तो सुनीता केजरीवाल के नेतृत्व में मीटिंग। सारे लोग पहुंच गए, आज पहुंच गए, आज बड़ा एकता दिखा रहे हैं। बस किस हैसियत से पार्टी की मीटिंग करवा रहे हो सुनीता केजरीवाल के नेतृत्व में? सुनीता केजरीवाल पार्टी की सदस्य है, वो कैबिनेट मिनिस्टर है, वो क्या है? आपकी धर्मपत्नी है, अच्छी बात है, आप डिक्लेयर कर दो। ये पर्दे के पीछे से ये घटिया राजनीति ये बंद करनी चाहिए। आप तो आए थे कि भाई हम तो ट्रांसपेरेंसी लाएंगे, अकाउंटेबिलिटी लाएंगे, राजनीति का चरित्र बदलेंगे। ये बैकडोर से, ये राजनीति में पॉकेटमारी इसी को कहते हैं। राजनीतिक पॉकेटमार यही काम करते हैं कि सामने वाले को मालूम नहीं चलेगा, पीछे से वो चाल चल देगा।
हम्म।
और आप अपनी पत्नी को आगे कर रहे हैं तो आप ये डिक्लेयर कर दो सीधे सीधे। ये धीरे धीरे जनता के दिलो दिमाग में ये नॉर्मलाइज करने की जो कोशिश, जो चाल है कि धीरे धीरे मीटिंग, चार पांच मीटिंग्स करेगी और उसके बाद लोगों को नहीं कहें भाई केजरीवाल की पत्नी को ही बना देते हैं, तो बनाना चाहिए इनको। दो तीन चीजें आज क्लियर है। Supreme Court का रुख केजरीवाल के फेवर में नहीं है।
हम्म।
दूसरा, सरकार और पार्टी के ऊपर कंट्रोल करने का वो जो जरिया निकाल रहा था वो भी फेल हो गया। और तीसरा, जब सारी चीजों से ये हार गया तो अपनी पत्नी को आगे बढ़ाने के लिए इसने पार्टी की मीटिंग बुला करके अपने तमाम कार्डर्स को एक संदेश दे दिया कि चीफ मिनिस्टर बनेगी तो बनेगी सुनीता केजरीवाल ही। तो आप ये समझिए, ये व्यक्ति कहां रामलीला मैदान से किस तरह के आदर्शवादी बातों को कहते कहते किस गर्त में इसकी राजनीति चली गई।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी जानकारी दी, आप जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो Arvind Kejriwal को अब इस्तीफा देना ही होगा, कहीं से भी कोई राहत की खबर नहीं सामने आ रही है। अब तो दिल्ली सरकार के मंत्री भी केजरीवाल का साथ छोड़ रहे हैं। राजकुमार आनंद के इस्तीफे के बाद खबर है कि कुछ और मंत्रियों का इस्तीफा होगा, तो वहीं कानूनी लड़ाई भी केजरीवाल के लिए आसान नजर नहीं आ रही है। हाई कोर्ट से झटके के बाद Supreme Court ने भी झटका दे दिया है। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।